नमस्कार दोस्तों, Surendra Help चैनल में आपको स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा ज़मीन का केवाला होता क्या है और उसमें क्या-क्या चीज़ आपको ध्यान में रखना है, ये मैं आपको कंप्लीट जानकारी देंगे। तो दोस्तों वीडियो को स्किप ना करें, वीडियो को पूरा देखें। तो दोस्तों ज़मीन का केवाला एक ऐसा दस्तावेज होता है जो कि पुराना खतियान में से कोई भी प्लॉट नंबर कट करके और नया जो दस्तावेज बनता है उसको हम केवाला कहते हैं, ठीक है। तो केवाला दस्तावेज में आपको क्या-क्या चीज़ ध्यान में रखना है ये मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले आपको पुराना खाता नंबर याद रखना है और पुराना खाता का नया खाता कितना बना है ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। उसके बाद दूसरा नंबर में है प्लॉट नंबर। प्लॉट नंबर पुराना नंबर कितना है उसका उसका फिर नया नंबर कितना बना है ये भी याद रखना है। और उस प्लॉट के चारों तरफ में किस व्यक्ति का नाम है ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। और उस ज़मीन जो आप जो ज़मीन बेच रहा है यानी वह ज़मीन कितना है ये आप प्राइवेट अमीन से नापी करवा करके और चेक करा लें। और आपको याद रखना है जर जरसमन आपको चढ़वाना है, जितना में आप ख़रीदे हैं उतना ही जरसमन वहाँ पर चढ़वाएं। और आप दो गवाह को ज़रूरत होगा तो एक क्रेता के ओर से और एक विक्रेता के ओर से, दोनों को आधार कार्ड, दोनों के पास आधार कार्ड होना चाहिए। उसके बाद आपको जहां पर आपका ज़मीन रजिस्ट्री होता है वहां पर आपको जाना चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। उसका पुराना खाता नंबर कितना बना, पुराना खाता का नया खाता कितना है, पुराना प्लॉट का नया प्लॉट कितना है। के लिए बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।